दोस्तों आप अपने WhatsApp पर चेट लोग कैसे लगा सकते हैं और दोस्तों आपको यदि वो उप्षन नहीं मिला है तो आप किस तरीके से उस उप्षन को ला सकते हैं इसके लिए दोस्तों वीडियो को end तक देखते रहना है दोस्तों सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को open करना है और दोस्तों आप किसी भी चेट को separate log करना चाहते हो दोस्तों आप किसी को भी personal चेट को दोस्तों log करना चाहते हो अपने WhatsApp पर simple WhatsApp पर तो आप किस तरीके से चेट को log कर सकते हैं वो भी दोस्तों separate तो इसके लिए दोस्तों आपको जिस भी दोस्तों जिस भी अकाउंट को दोस्तों आपको सेपरेट लोक करना है उस ओप्सन के उपर क्लिक करना है मतलब दोस्तों उस अकाउंट के उपर क्लिक करना है कहने का मतलब है कि मुझे ये अकाउंट को मेरे अकाउंट को ही लोक करना तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं मैं for example आपको बता जाता हूं इस तरीके से आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर profile वाले option पर उपर की side आपको यहाँ पर क्लिक करना है यहाँ पर आप जैसा ही क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके स नीचे की साइट आपको इस continue बटन के option पर klik करना है जैसे ही आप इस पर klik करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको finger print लगा देना है आपका जो भी fingerprint है आप लगाने के बाद दोस्तों आपको back आना है और दोस्तों आप यदी चैट करे हुए account को देखना चाहते हो तो आपको जैसे ही आप क्लिक करते हैं और अपना फिंगर्प्रेंट लगाते हैं आपको दोस्तो जो भी अकाउंट आपने हाईड किया है आपको देखने वो मुझ जाएगा आप दोस्तो इसको आप इस तरीके से अंदर डाल सकते हैं और दोस्तो आप इसको बाहर निकालने के लिए आपको क्या करना है तो दोस्तो आपको इसके लिए कुछ नहीं करना है आपको सब सब पहले अपने प्लेइश्टोर को ओपन करना है प्लेइश्टोर को ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है वाट्सप आपको दोस्तो वाट्सप सर्च करना है और दोस्तो प्ल आपडेट कर लेना यदि नहीं मिला है तो दोस्तों आपको छोईज घंटे के अंदर मिल जाएगा, और दोस्तों किस किस को यह अप्शन मिल चुका है कमेंट में जरुर बताना